हेलो डियर स्टूडेंट, मेरा नाम है उत्तम और आप देख रहे हैं Khyati Education Point, जहां आपको आज हम लेके चलते हैं वार्षिक परीक्षा से पहले आने वाले इंग्लिश के पैटर्न के बारे में। तो चलिए बात करते हैं कि कैसा आने वाला है आपका इंग्लिश का पेपर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट, आज हम जानने वाले हैं कि किस तरीके का पैटर्न होगा, कितने questions होंगे और किस तरीके को questions आपसे हर पेज पे पूछे जा सकते हैं। तो टोटल questions हो सकते हैं 15 और प्रिंटेज पेज भी यहाँ पे शो किए हुए हैं 15 प्लस 1 ब्लैंक पेज रहता है, 3 आवर्स ड्यूरेशन है और मैक्सिमम मार्क्स 80 मार्क्स का आने वाला है आपका इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर। MP BOARD के स्टूडेंट कंसंट्रेट करें इस वीडियो पर। एंड अब हम बात करने वाले हैं स्टूडेंट कि क्वेश्चन नंबर 1, यानी कि ये सेक्शन ए का आपका क्वेश्चन रहेगा। इसमें रीडिंग्स पे रिलेटेड ये सेक्शन है आपका, जिसमें आपको read the following passage carefully and answer the questions given below. आपको इस पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और इसी में से सारे ऑब्जेक्टिव को सॉल्व करना है। सारे questions इसी पैसेज से रिलेटेड रहेंगे स्टूडेंट, तो आपको बहुत केयरफुली आराम से इस पैसेज को पढ़ना है और उसी में से फटाफट सारे आंसर्स को दे देना है। इसके बाद बात करते हैं हम कि किस तरीके से आपको इन questions के आंसर देने हैं। तो आपका पैसेज कुछ गीता पे है, तो the Gita is, तो इसका करेक्ट आंसर स्टूडेंट्स होगा a great religions poem. And इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन है every is the people at large. तो इस तरीके से questions आपको देखने को मिल सकते हैं। पैसेज दूसरा भी हो सकता है बट पैटर्न सेम रहेगा। इसके बाद आपको कुछ उसके अपोजिट वर्ड भी मिलेंगे। अगर आपको अपोजिट वर्ड क्लियरली समझ में आता है तो आप उसको इजली सॉल्व कर सकते हैं, पैसेज में आपको उसका आंसर मिल जाएगा। सेकंड हम बात करते हैं इसी के क्वेश्चन नंबर 2 की, जो सेक्शन ए में ही पूछा जाता है स्टूडेंट। तो इस तरीके के आपको questions ऑब्जेक्टिव टाइप देखने को मिलेंगे और बहुत आसानी से आप इनमें एक अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं, गेट कर सकते हैं। और इस तरीके से आपको 10 मार्क्स का ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा, जो आपका पूरा अनसीन पैसेज पे से रहेगा। सेकंड क्वेश्चन दिया है the read the following passage carefully and answer the questions given below. इस पैसेज में भी आपको नोट मेकिंग और टाइटल पूछा जाता है स्टूडेंट कि आपको किस तरीके से इसकी नोट मेकिंग करनी है, समरी बनानी है, या फिर इसका सूटेबल टाइटल पूछा जाता है कि ये पैसेज किस पे बेस्ड है। चलिए स्टूडेंट, अब हम बात करने वाले हैं सेक्शन बी की। ये सेक्शन आपका पूरा राइटिंग पे डिपेंड होता है और इस सेक्शन में आपको आती हैं एप्लीकेशन, लेटर, एडवर्टाइजमेंट और कुछ आते हैं इस पे नोटिस बनाने के लिए। तो एडवर्टाइजमेंट मीन्स आपको किसी कंपनी का ऐड निकालना है या फिर स्टूडेंट को सेल करना है या बाय करना है या फिर लेटर लिखना है अपने फ्रेंड्स के लिए या अपने क्लास टीचर के लिए या फिर कुछ न्यूज़ रिलेटेड कोई रिपोर्ट बनानी है। तो ये सेक्शन बी पूरा आपका राइटिंग वर्क रहता है और बहुत ईजिली आप इसको कर सकते हैं। बात करते हैं सेक्शन सी की। तो सेक्शन सी में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन लिंक से उस वीडियो को देख सकते हैं। ये पूरा सेक्शन सी आपका ग्रामेटिकल होता है। इसमें आपको do as directed and कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें, जिनको आप बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मैंने पूरा वीडियो ही ग्राफ ग्रामर पर बनाया है इसमें सेक्शन सी पर, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहां से इसका पूरा डिस्क्रिप्शन एंड विथ सॉल्व देख सकते हैं। बात करते हैं सेक्शन डी की। तो सेक्शन डी में read the following extract carefully and answer the given question. तो इसमें स्टूडेंट आने वाला आपकी टेक्स्ट बुक का एक पैसेज और उसी में से देने हैं आपको इन क्वेश्चंस के जवाब। तो इस तरीके का आएगा आपका पैसेज। एंड एक आता है आपका पोएम एक्सट्रैक्ट। तो इससे आपको पोएम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन रहते हैं। पोएम के पोएट का नाम पूछा जा सकता है, कभी पोएम का नाम भी पूछ लेते हैं। चलिए बात करते हैं इसी के क्वेश्चन बी की। इस पे भी एक एक्सट्रैक्ट पूछा जाता है और इसको भी आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट सारी पोएम्स और पोएट के नाम आप एक पेज पे लिख लीजिए, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। लेसन के नाम लिख लीजिए एंड उनके ऑथर्स का नाम लिख लीजिए। तो इस तरीके से आपसे इंग्लिश में कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Thank you for watching my channel.
And इसी तरह के वीडियो देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें my channel.